आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सब का स्वागत है दोस्तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले है लेडी बवन कॉलिज के अड्मिशन प्रोसेस के बारे में जहां दोस्तो आपको बता दे कि 1st जुलाई से कैलकेटर यूनिवरसिटी के अंदर जितना भी कॉलिज आता है वो तमाम कॉलिज का अड्मिशन स्टार्ट हो गया है तो दोस्तो अगर आप इस साल अड्मिशन लेने वाले हो तो दोस्तो आपको बता दे कि online form फिलब का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है तो आप जिस भी कॉलिज में आपको form भने का इरादा है आप उस कॉलिज का online form फिलब कर सकते हो और दोस्तो आपको बता दे कि 15 जुलाई तग ये form फिलब का प्रोसेस चलेगा 15 जुलाई के बाद जो है आप किसी भी कॉलिज में form फिलब नहीं कर पाओगे इसलिए दोस्तो अगर आपको इस साल admission लेना है तो आप 15 जुलाई के अंदर अपना मन पसंदीदा कॉलिज का form को फिलब कर लो तो दोस्तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले है लेडी बोमन कॉलिज के admission प्रोसेस के बारे में तो दोस्तो बता दे आपको के 1 जुलाई से लेडी बोमन कॉलिज का admission प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और दोस्तो ये एक girls college है जिया दोस्तो लेडी बोमन कॉलिज जो है वो एक girls college है और इसके इलावा दोस्तो यहाँ पे आपको सिर्फ BA और BAC मिलेगा जिया दोस्तो BA, BAC जो 4 year का honors course है वही आपको मिलेगा बिकॉम यहाँ पे नहीं है और दोस्तो यहाँ पे MDC का कोई इंतिजाम है यानि ना आप जो पहले past course या general course जिसको बुला या था था जो अभी तीन साल का BA का course है या BAC का course है वह वाला दोस्तो आपको Lady Woman College में नहीं मिलेगा यहाँ पे सिर्फ आप BA या फिर BAC 4 year का graduation कर सकते हो जिसको honors with और without research अभी course का नाम दिया गया है वही वाला four years का BA या फिर BAC कर सकते हो become या फिर MDC का कोई यहाँ पे इंतिजाम नहीं है तो अगर आपको honors लेना है four years का BA या BAC और अगर आप girls हो तो ही आप college में admission ले सकते हो otherwise आप यहाँ पे नहीं ले पाओगे यहाँ पर पहले ही आपको mention कर देगा website में कि only female candidate are eligible to apply तो दोस्तो आपको बता दिया है पहले ही कि first July से admission स्टार्ट हो चुका है और अगर दोस्तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात करें important dates के बारे में तो first July से admission स्टार्ट हुआ है और दोस्तो आपको बता दे के 15 July को जिहां दोस्तो 15 July Saturday को 2 बजे दिन तक ही admission होगा या अप्लिकेशन form of admission portal के जरीए जो है admission.ladywoman.ac.in 15 July को आप 2 बजे दिन तक ही अपना online form fill up कर सकते हो दो बजे के बात यहाँ पर कोई भी online form except नहीं किया जागा सबसे पहला merit list जो है वो 15 July को ही 8 बजे शाम में निकलेगा जिहां दोस्तो 15 July को ही यहाँ पर merit list निकल जागा उसके इलावा जो है आपको 16 July को अगर आपका admission merit list वग्यारा में आपका नाम वग्यारा छूड गया तो आपको एक email id दिया गया है lbc.admission.helpline.gmail.com अगर आपका merit list में नाम छूड वग्यारा जाए तो आप 5 बजे शाम में ये email id में जो है आप अपना mail करके बता सकते हो कि आपका merit list में नाम नहीं आया है आप eligibility criteria में थे लेकिन आपका फिर भी merit list में नाम ने आए क्योंकि merit list 15 तारीक को ही आ जागा तो 16 का आप complaint कर सकते हो उसके बाद फिर से एक बार merit list निकाला जाएगा वो निकलेगा 17 तारीक को 6 बजे शाम में जिया दोस्तों यहां पर पूरा detail में list दिया हुआ है आप देख सकते हो 17 फिर से एक merit list निकलेगा उसके बाद दोस्तों admission 18 जुलाई से start हो गा जिया दोस्तों 18 जुलाई को 10 बजे से सबसे पहला online admission शुरू होगा और 31 जुलाई को admission close हो जागा जिया दोस्तों 31 जुलाई को यहां पर admission close हो जागा और इसके बाद first semester का class जो है वह एक अगस्स जो है वो अपना भर दो उसके बाद दोस्तों हम लोग चलते हैं subject में तो यहां पर जो दोस्तों major subject है आपको पहली बता दिये कि major subject मतलब पहले जो honors होता था वही major है जो four year का course आप करोगे तो यहां पर आपको पहली बता दिये कि BA और BSC दो ही है तो यहां आपको major subject में अगर हम लोग बीए का बात करें तो उसमें आपको बिंगॉली इकनोमेस इंग्लिश जोग्रफी हिंदी हिंस्ट्री पर्शियन फिलोसफी पॉलिटिकल साइंस संस्क्रीट साइकोलोजी और उर्दू मिलेगा यह सब में आप आनस कर सकते हो यह सब आपको minor subject भी दिया हुआ है कि अगर आप उपर में major subject में अगर वो लेते हो तो यहां पर आपको minor subject को भी option मिलना इसमें से किसी को भी आप अपना minor subject बना सकते हो यह दोस्तों हो गया आपका ओनस का बात कि किस कि subject में आपको बीसी और बीए में आनस मिलेगा इसके लावब दोस्तों document जो जो required है वो भी यहां पर दिया हुआ है कि recent आपको अभी का जो है passport size photo चाहिए signature चाहिए applicant का age proof चाहिए age proof के लिए कौन-कौन सा document required है माँ पर option दे दिया गया है 150 kb में आपका होना चाहिए इसके लावा class 10 का जो है मध्धमिक का आपका mark sheet चाहिए document के तौर पर class 12 का hs का mark sheet चाहिए card certificate चाहिए आपका अगर आपका पास है कुछ अगर आप pwd हो यानि आपका आप डिसेबिलेटी वग्यार हो तो उसका भी आपको certificate बीपेल कार्ड है तो उसका भी देना पड़ेगा अगर बाकी सब document में इफ लिखा हुआ है अगर वह सब आपके पास है तो फिर आपको देना पड़ेगा अगर हम लोग यहां पर बात करें number of seats के बारे में कि लेडी बमन कॉलिज में कितना number of seat है तो यहां पर तमाम subject के हिसाब से आप देख सकते है स्क्रीन में seat दिया हुआ है कि total number of seat पहले दिया है फिर general category का कितना ह सबसे पहले तो आपका 10 प्लस टू में overall percentage जो है वो 55% होना चाहिए जो subject आप ले रहे हो उसमें आपका 50% होना चाहिए यानि बिंगॉली में और उसके बाद किस तरीके से आपका merit list में नाम लिख लेगा वो भी यहां पर calculation formula दिया हुआ है किस तरीके से आपका merit list में नाम निकलेगा overall percentage प्लस बिंगॉली का जो आप subject ले रहे हो उसका percentage और जो आप एचस में नंबर score किया हो वो तो तीनों मिलाके जो है वो आपका merit list निकलेगा फिर merit list में जिस तरीके से नाम होगा उस तरीके से admission होगा उसके लावा chemistry वगारा कभी दिया हुआ है 70% चाहिए chemistry में overall और उसके किलावा जो है जो सब्जेक्ट में chemistry में जो आनॉस करोगा उसमें 75% आपका HS में होना चाहिए तो इस तरीके से बाकी subject का भी दिया हुआ है आप जो subject ले रहे हो वेबसाइट में जाके आप देख सकते हो वो subject में eligibility criteria क्या है admission लेने का नीचे आपको वीडियो का description में जो है आपको website का link मिल जागा college का वहां से जाके देख सकते हो इसके लावा दोस्तों अगर हम लोग subject combination के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे subject combination में देखने को मिलता होगा जैसा for example आप history लेते हो तो subject combination में आपका क्या है तो हिस्टी में आप कोई भी दो subject अपना subject combination में ले सकते हो political science है इंग्लीश है बिंगॉली उर्दू हिंदी में से कोई एक लेने होगा या फिर आप Persian Sanskrit psychology ले सकते हो women history sorry women's studies या philosophy में से कोई ले सकते हो इतना सारा subject combination आपक में English लोगे तो भी आपका पास पास subject option में तो इस तरीके का आपका subject combination भी मिल जाता है अच्छा खासा जो आपको चाहिए तो आप एक बार देख लेना admission लेने से पहले कि आपको क्या-क्या चाहिए इसके लावा दोस्तों आप अगर हम लोग fees structure के बारे में बात करें तो यह geography आपका honor से तो फिर आपका 4621 रुपे लगेगा और अगर आप BA course with major in economics लेते हो तो फिर 4096 रुपे लगेगा तो इस तरीके से जो है आपका course fees भी दिया हुआ है तो आप एक बार admission लेने से पहले जिस भी subject में आप admission ले रहे हो तो उसका course fees भी आपको देख लेना जरूरी है तो दोस्तों ये तमाम information हो गया lady woman college के admission के हिसाब से और बाकी भी आप admission जब लेना चाहते हो तो उसका website में सारा details दिया हुआ है आप वहाँ पे देख सकते हो और अगर आपको कोई question वगया रहा है lady woman college के admission से related तो आप मुस्से comment में पूछ सकते हो या फिर दोस्तों मेरा facebook ए instagram id description में दिया हुआ है आपके screen में नजर भी आता होगा आप मुझे वहाँ बेभी पूछ सकते हो और दोस्तों आगे भी ऐसे ही informative वगयारा वीडियो के लिए जो है आप मेरा चैनल को subscribe कर लो और दोस्तों बेल आइकन को जरीर on कर लो क्योंकि अभी ऐसी college admissions related और जितना भी information है ऐसी सब information जो आपको वीडियो के माध्धम से मिलता रहेगा तो दोस्तों ताके जब भी कोई नए वीडियो आए तो आपको कोई भी वीडियो का link जो है वह आपसे छूटे नहीं और तमाम information आप तक पहुँच जाए इसलिए आप चैनल को subscribe कर लो और bell icon को on करके रख लो ता कर दो